ऑटो इम्यून सिंड्रोम है ना? Auto immune syndrome, thyroid peroxidase antibody, TPO. Antibody क्या होता है? जब भी आपके शरीर में कोई रिस्क होगा तो उसको खत्म करने के लिए एंटीबॉडी राइज होता है, एंटीबॉडी निकलता है। तो आपके बॉडी में रिस्क अगर खत्म कर दें तो एंटीबॉडी ठीक हो जाएंगे, तो ये प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। इसको कहते हैं auto immune syndrome. Auto immune syndrome कभी भी दवाई से नहीं होता, क्योंकि दवाई से हुआ है वो, मेडिसिन से तो हुआ है वो, पैदा हुआ है वो, तो मेडिसिन से ठीक हो जाएगा? नहीं, कभी भी ठीक नहीं होगा। इनफैक्ट क्या करेंगे, आपके पूरे इम्यून सिस्टम को ऑलमोस्ट लाइक मारेंगे, रोज मारेंगे, किल करेंगे थायराइड वो स्टीरॉइड खिला के। इसका ट्रीटमेंट क्या है? ट्रीटमेंट तो कुछ भी नहीं, यानी रोज आपके इम्यून सिस्टम को डाउन करना पड़ेगा, थायराइड खाना पड़ेगा, क्योंकि इम्यून ऊपर जा रहा है। इसी को ऑटो इम्यून सिंड्रोम कह रहे हैं। इम्यूनिटी बार बार ऊपर जा रही है, पर इम्यूनिटी ऊपर क्यों जाएगी? इम्यूनिटी आपको खराब करने के लिए तो कभी भी नहीं, आपका शरीर कभी भी आपको नुकसान नहीं करता, लेकिन अगर आप इसके सेंसेस ही खराब कर देंगे, अगर आप इसको, इसके फंक्शंस को खराब कर देंगे, तो फिर कंफ्यूज हो जाएगा आपका शरीर। उसको हमेशा रिस्क लगेगा और हमेशा वो इम्यूनिटी को ऊपर उठाएगा। फिर आप उसे गोली मारेंगे, स्टेरॉइड खा के गोली मार देंगे उसको। This is not how you should live. ये जीने का तरीका है क्या कोई? तो दो तीन चीजें। पहला, अपने अंदर अगर टॉलरेंस बिल्डअप हो जाता है Kumbhak करके, तो फिर क्या होगा कि इम्यून रिस्पॉन्स कंट्रोल होता है। सेकेंड थिंग, आपका Kumbhak करते ही मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स हाई होता है, मेटाबॉलिज्म हाई होता है, जिसकी वजह से भी इम्यूनिटी और मेटाबॉलिज्म इनवर्स प्रोपोर्शनल है, उल्टा काम करते हैं। एक बढ़ेगा तो दूसरा कम होगा, दूसरा बढ़ेगा तो एक कम होगा। तो अगर आप अपने शरीर में मेटाबॉलिज्म को ऊपर करते हैं तो जो बढ़ी हुई इम्यूनिटी है ना, वो नीचे आने की कोशिश करेगी। और मेटाबॉलिज्म को इंप्रूव कैसे कर सकते हैं? मेडिसिन से तो नहीं हो सकता, Kumbhak से होता है। इसे कहते हैं गृहपत्य अग्नि। तीन तरीके की आपके शरीर में अग्नि है, दक्षिणाग्नि, गृहपत्य अग्नि, आवानी अग्नि। गृहपत्य अग्नि मेटाबॉलिक हीट या मेटाबॉलिक स्ट्रेंथ है। Kumbhak करते गृहपत्य अग्नि बढ़ती है।
और आपको एग्जाम्पल कैसा मिलेगा, experience, in terms of experience, कि Kumbhak करने के बाद में आपकी भूख बहुत अच्छी होती है, डाइजेशन इंप्रूव हो जाता है, you will feel your hunger will improve, your digestion will improve, सबके लिए होगा। तो जैसे ही मेटाबॉलिज्म पर जाएगा, इम्यून सिस्टम बैलेंस में आता है। टॉलरेंस होगा तो बढ़े हुए इम्यूनिटी को झेल पाएगा। इस तरीके से आप फ्लो फैक्टर ठीक करेंगे, ऑर्गन हेल्थ ठीक करेंगे, इस तरीके से देखेंगे कि ऑटो इम्यून सिंड्रोम खत्म हो जाएगा।